हेलो फ्रेंड्स, मैंने अपनी दूसरी वीडियो में दिखाया था कि घी बनने जा रहा है। अब ये हमारा घी बिल्कुल बन के तैयार है। इसमें कुछ भी वेस्टेज नहीं हुआ, मैंने इसको छाना नहीं है, कुछ भी नहीं, और एकदम क्लियर कट घी बन के तैयार है। और अब इस घी से मैं क्या बनाने वाली हूँ, यहाँ घी रखा है थोड़ा सा, क्योंकि ये बिल्कुल थोड़ा सा मुझे चाहिए। और ये इसलिए चाहिए कि मैंने ये जो होती है गोंद, जिसको एडिबल गम भी बोलते हैं, मैंने इसको फ्राई करना है सबसे पहले। तो इसको एक साइड में कर देते हैं क्योंकि इसको हमने फ्राई करना है। और यहाँ पे मैंने लिया है दो कप आटा और एक कप सूजी, और साथ में लिए हैं बादाम, और यहाँ पे किशमिश ली है, पिस्ता लिया है, काजू लिया है, इलायची ली है और कोकोनट का बूरा वो लिया है। इन सबसे गेस कर सकते हैं क्या बनेगा। इन सबसे आप या तो पंजीरी भी बना सकते हो, लेकिन मैं बनाने वाली हूँ। पंजीरी बनाने के बाद जो होता है उसको हाथ से आप लड्डू की तरह करके, और आप लड्डू जैसा भी रख सकते हो पिन्नियाँ, या उसको थोड़ा सा दबा के एक लंबी शेप भी दे सकते हो। तो मैं वो बनाने वाली हूँ क्योंकि जी सर्दियाँ हमारे यहाँ पे आ चुकी हैं और हम सर्दियों का इंतज़ाम कर रहे हैं ताकि थोड़ा सा हमें अच्छी खुराक मिले, और ये हम हर सर्दियों में बनाते हैं। तो अब हम आज से ये काम शुरू करने वाले हैं। तो जी चलते हैं। सबसे पहले हम अपने इस घी को गरम कर लेते हैं। थोड़ा सा हल्का सा ही घी चाहिए होता है, बहुत नहीं चाहिए होता है। और इसमें हम ये गोंद डालेंगे। और ये गोंद ऐसी होती है कि इसको जब आप भूनते हो ना तो ये एकदम फूल जाती है, अच्छे बड़े बड़े फूल जैसे इसके टुकड़े हो जाते हैं। तो इसको अच्छे से हिला के मैं बनाती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ बाकी का प्रोसेस। सो फ्रेंड्स, हमने कढ़ाई में तकरीबन पाँच कड़छी के करीब घी ले लिया है और घी हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम आटा डालते हैं आटा को भूनने के लिए, और साथ ही में हम सूजी को भी इसी के साथ डालेंगे। अलग-अलग नहीं भूनना है, इकट्ठा ही भूनना है। तो हम इसमें एक कटोरी जो हमने सूजी का लिया था उसको भी साथ ही डालेंगे और इनको इकट्ठा हम भूनेंगे।
और क्योंकि कढ़ाई हमारी है जिस मटेरियल की, उसके हैंडल गरम है तो हमें कपड़े से इसको पकड़ना है और साथ साथ में इसको अच्छे से भूनना है। तो देखिए जितना घी मैंने डाला है वो सारा आटे और सूजी ने सोक कर लिया है। अब जैसे जैसे ये भुनेगा तो इसमें से घी थोड़ा अलग होना शुरू हो जाएगा। तो हम इसको भूनते हैं थोड़ी देर और आपको दिखाते हैं। और जो गोंद मैंने भूनी थी वो ऐसे है और काफ़ी नाइस एंड क्रिस्पी हो गई है। और वैसे इसको पीसने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अगर कोई इसको मुंह में ऐसे चबाना नहीं चाहते हैं तो वो इसको मिक्सर में पीस भी सकते हैं।
फ्रेंड्स, पिन्नियाँ हमारी बन के तैयार हैं, लेकिन मैंने इनको कुक करते हुए इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस था। आपको जितने इंग्रेडिएंट कढ़ाई में दिखाए उन सबको आपने भूनते रहना है जब तक कि ये ब्राउन कलर ना आ जाए। और जब आ जाए तो बस आप उसको बंद कर दें और जब बिल्कुल लूक वार्म जैसा रह जाए जिसको आप पकड़ के और ऐसे लड्डू बना सकें, तब तक आपने उसको ठंडा करने के लिए रखना है। और उसके बाद लड्डू बना देने हैं और उनमें ये सब जो आ, काजू और बादाम वगैरह हैं, कुछ आपने भूनते वक्त बाद में डालने हैं, पहले डालने हैं सॉरी, और कुछ काजू बाद में ऊपर डेकोरेशन के लिए। सो दीज आर आर पिनियास।